Welcome back to my YouTube channel. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप सभी लोगों को सबसे पहले हैप्पी न्यू ईयर्स, नए साल की आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई हो। आप आने वाले नए साल में बहुत अच्छे से एंजॉय करें। तो फ्रेंड्स, आज इस समय हम आए हुए हैं वो है सेनी नर्सरी पे। तो स्टार्टिंग हम आपको सदाबहार के प्लांटों से दिखा रहे हैं जो कि इस समय बहुत अच्छी फ्लावरिंग पे है। तो आप देख सकते हैं, और कई कलरों में सदाबहार के प्लांट आते हैं जो कि हाइब्रिड भी आता है और इसमें देसी वैरायटी भी आती है। तो आप अपने मन चाहें जो आपको पसंद हो, देसी वैरायटी पसंद हो तो आप देसी वाली लगा सकते हैं, और अगर आपको हाइब्रिड पसंद है तो हाइब्रिड लगा सकते हैं। हाइब्रिड में आपको कई कलर मिल जाते हैं, जबकि देसी में आपको दो वैरायटी मिलती हैं। तो किसी वीडियो में हम आपको देसी वैरायटी भी दिखाएंगे, पर आज की वीडियो में हम जो वीडियो में आपको हाइब्रिड वैरायटी दिखा रहे हैं तो इनके फ्लावर आपको दिखा देते हैं कितने खूबसूरत फ्लावर हैं। वो ये देखिए गुलाबी सा इस पे फ्लावर आया हुआ है। और इन जो हाइब्रिड होते हैं इनकी कुछ ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, तभी इसमें इतने प्यारे प्यारे जो आपको फ्लावर देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हैं रेड भी है, इसमें वाइट भी है और कई कलर हैं। और अभी आपको बता दें, अभी आपको इनको फूलों का साइज़ बहुत छोटा लग रहा होगा, तो वैसे कि ये गर्मियों वाले प्लांट है, पर इस समय अभी सर्दियां चल रही हैं। और जैसे कि आज 1 जनवरी हो गई है, तो ये प्लांट जो है कि कुछ दिनों के बाद अच्छी फ्लावरिंग पे आ जाएंगे। फिर इधर देखिए, ये है मैरीगोल्ड। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सर्दी होने के कारण इनके लीव्स आप देख सकते हैं वो ब्राउन हो गए हैं, यानी कि जल गए हैं। तो आप देख सकते हैं ये ज़्यादा सर्दी के कारण होता है। आप सभी के प्लांट भी कुछ इस तरह दिखते होंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा सर्दी के कारण उसमें ड्राई हो जाते हैं, सूख जाते हैं पत्ते। तो हमको यही लगता है इसमें कोई बीमारी लग गई है। तो आप देख सकते हैं ये प्लांट कुछ दिनों बाद अपने आप ही सही हो जाएंगे। ये ज़्यादा सर्दी गर्मी के कारण होता है। जब मई जून की गर्मी पड़ती है तब भी हमारे प्लांट जो होते हैं समर वाले वो ख़राब होने लगते हैं, जब बहुत टेम्परेचर हाई हो जाता है। और ज़्यादा टेम्परेचर जब लो हो जाता तो भी प्लांटों को दिक्कत होती है, फिर चाहे वो गर्मी के प्लांट हो चाहे सर्दियों के प्लांट हो। तो ये देखिए इस समय जो बहुत ठंडी होने के कारण प्लांटों की हालत कुछ ऐसी हो गई है। पर जैसे ही फरवरी का समय आता है, बाहर के दिन लगते हैं, तो एक बार सभी तरह के जितने भी सर्दियों वाले प्लांट फूलों के होते हैं वो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं।
और अगर आपका जैसे टेरेस गार्डन ऐसी जगह है जो खुले आसमान के नीचे है तो आप उसके ऊपर ग्रीन नेट लगा सकते हैं, या आप अपने गमलों को नीचे रख लें जहाँ पे डायरेक्ट उन पे जो ओस होती है जिसको कोहरा कहते हैं वो ना पड़े, तो आपके प्लांट जो है सरवाइव कर जाएंगे। तो आपको अपने प्लांट में वाटरिंग का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि वाटरिंग अगर आप अपने प्लांट को देते हैं तो अच्छे से प्लांट सरवाइव कर जाता है। तो आपको इन्हीं बातों का केयर रखनी है। और बाकी marigold एक ऐसा प्लांट है जो काफ़ी बेनिफिट देता है हमें अगर अपने घरों में लगाते हैं। ये बटरफ्लाई को अपने तरफ बहुत अट्रैक्ट करता है, आप देख सकते हैं। इन प्लांटों को अगर कई प्लांट अपने टेरेस गार्डन या बगीचे में लगाते हैं तो तितलियां बहुत आती हैं। तो आप इस तरह के प्लांट बाय कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि नर्सरी की सभी तरह की वीडियो आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगी। नर्सरियों पे कौन से प्लांट किस सीजन में आते हैं और किस रेट में आते हैं, यहाँ आपको टोटल प्लांट की जानकारी मिलेगी। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन ऑन रखें, ताकि जब भी मैं नर्सरी की संडे को वीडियो अपलोड करूँ तो आपके तक वो वीडियो आसानी से पहुँच जाए। तो आज की वीडियो ही इतनी ही। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर कर सकते हैं इस चैनल को, ताकि वो भी इस तरह की वीडियो एंजॉय कर सकें। और आप देख सकते हैं नर्सरियों पे इस समय काफ़ी अच्छे अच्छे फ्लावरिंग वाले प्लांट आ रहे हैं। तो नए साल पे आप अपने घर में कुछ नया ले जाएं, इस तरह के प्लांट ले जाएं। और जल्दी हम आपको मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।